हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. आज हम बात करेंगे एक न्यू एक्सटेंशन के बारे में जिसका नाम है Shape Bender टूल। आप किसी भी शेप को बेंड कर सकते हैं अपने तरीके से, किसी भी शेप में बेंड कर सकते हैं। तो उसको यूज़ कैसे करते हैं, एक फ्री ऑफ कॉस्ट आपकी एक एक्सटेंशन है जिसको आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, तो उसके बारे में बात करेंगे। तो लास्ट में जो मैं बताने वाला हूँ कि टेक्स्ट को किस तरीके से बेंड करते हैं, तो वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो को जरूर लास्ट तक देखें ताकि आप सारी चीज़ों को इजीली समझ पाएं कि Shape Bender टूल को आप किस किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। और अगर आप, आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर करना और अपने दोस्तों को जरूर शेयर करना। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। अब ये Shape Bender टूल को आप एक्सटेंशन वेयर हाउस से जाके फ्री ऑफ कॉस्ट इंस्टॉल कर सकते हैं। कैसे? आप यहाँ पे लिखें Shape Bender और यहाँ पे आपके पास ये Shape Bender टूल आएगा। आप इसे फ्री ऑफ कॉस्ट इंस्टॉल कर सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करें, इंस्टॉल करें तो आपका इंस्टॉल हो जाएगा और इस तरीके का आपका Shape Bender टूल आ जाएगा। अब ये किस तरीके से काम करता है तो आपको काफ़ी सारे एग्जाम्पल से मैं समझाऊंगा। तो सबसे पहले बात करते हैं कि काम कैसे करता है। इसको करने के लिए फॉर एग्जाम्पल मान लो मैंने एक शेप बनाई जो बॉक्स की शेप है और इसको मैंने ग्रुप कर लिया। ग्रुप होना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद एक रेफरेंस के लिए एक मैंने लाइन लगा दी यहाँ पे और जिस तरीके से मेरे को इसको बेंड करना है वो मैंने एक शेप बना दी। ये शेप आप किसी भी तरीके की बना सकते हो, तो उसी शेप में आपका वो शेप बेंड हो जाएगी। कैसे करना है, आप इस पर क्लिक करो, सबसे पहले सिलेक्ट करो ऑब्जेक्ट को, फिर क्लिक करो ऑन Shape Bender टूल। पहले सिलेक्ट करो ये रेफरेंस लाइन, आप इस पे क्लिक करो जो आपकी लाइन है। उसके बाद क्लिक करो इस वाले टूल पे, तो आप देखोगे आपकी शेप ऐसे बेंड हो जाएगी और एंटर प्रेस कर दो तो आप देखोगे आपकी वॉल इस तरीके से बेंड हो गई। क्लियर है? बट इसमें एक प्रॉब्लम ये है कि जो आपकी ये लाइन है जो आप बना रहे हो वो लाइन रेड एक्सिस के पैरेलल होनी चाहिए। अगर मैं इसी शेप को ऐसे बनाता हूं कि ये लाइन रेड एक्सिस के पैरेलल नहीं है, तो अगर मैं अब इसको सिलेक्ट करके Shape Bender पे क्लिक करूंगा और इस पे मैं क्लिक करूंगा तो आपके पास एक वार्निंग आएगी, please select a line that is drawn on the red axis. तो आपका हमेशा रेड एक्सिस पे ही ड्रॉ होना चाहिए। ये चीज इसके अंदर मस्ट है, वो किसी भी एक्सिस पे अपने तरीके से काम नहीं करेगा। सेकंड शेप पे चलते हैं। फॉर एग्जाम्पल अब मेरे पास ये शेप है। अब आपको आइडिया लगेगा कि आप इस शेप की हेल्प से क्या-क्या चीजें अपनी बिल्डिंग जो आप बना रहे हो, इंटीरियर बना रहे हो, कहाँ कहाँ पे यूज कर सकते हो। तो काफी एग्जाम्पल्स हैं, इनकी हेल्प से आप देख सकते हो कि आप किस शेप को कहाँ पे यूज कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल ये शेप ली, Shape Bender टूल, इसको सिलेक्ट किया, फिर इसको क्लिक करो, आपके पास इस तरीके की शेप आ जाएगी। एंटर कर दो तो आप अपने बिल्डिंग में इस तरीके का भी डिजाइन बना सकते हैं। अगर आपको कहीं पे ऐसे बनाना है तो इसकी हेल्प से बना सकते हैं। थर्ड शेप पे चलते हैं। जैसे ये शेप है, क्लिक करो Shape Bender, यहाँ पे क्लिक किया, फिर इसको सिलेक्ट किया, तो इस तरीके से भी आप कर सकते हो। क्लियर है? अब देखो ये अंदर की तरफ आया है। अगर मैं अंडू करूं, इसको सिलेक्ट करके दोबारा Shape Bender टूल अगर यूज करता हूं और इस पे क्लिक करता हूं और अगर मैं अप एरो प्रेस करता हूं तो ये बाहर की तरफ आ जाएगा। अब अगर एंटर करोगे तो ये देखो बाहर की तरफ आ गया। जितनी ज्यादा आपकी लेंथ होगी उतना ही वो शेप को भी आपका स्ट्रेच कर देगा, कुछ इस तरीके से। नंबर फोर पे चलते हैं, ये सिलेक्ट किया। अब देखो अब मैंने इसको छोटा कर दिया। अब अगर मैं Shape Bender लेता हूं यहाँ पे तो इससे क्या इफेक्ट पड़ेगा, तो उसको और छोटा कर देगा। अंदर की तरफ चाहिए या आपको बाहर की तरफ चाहिए वो आप अपने तरीके चूज कर सकते हो। तो छोटा होगा छोटा कर देगा, बड़ा होगा स्ट्रेच उसको कम करेगा। क्लियर है? अब इस शेप की बात करते हैं। सिलेक्ट करो, यहाँ पे क्लिक किया। ये जो आपकी लाइन है ये लाइन आपकी पूरा इतना होना चाहिए जितनी आपकी लेंथ है, ठीक है। इससे क्या इफेक्ट पड़ता है वो भी मैं आपको समझाता हूं। मैंने एंटर किया तो देखो पूरी लेंथ है वो तो पूरे को वो आपका इस तरीके से बेंड करेगा। बट नेक्स्ट शेप में अगर मैं बात करूं कि ये लाइन मैंने छोटी कर दी, जितनी बड़ी आपकी शेप थी उससे छोटी कर दी। अब ये बेंड का इफेक्ट है ना सिर्फ इतने पोर्शन तक दिखाएगा, इस वाले पोर्शन को स्ट्रेट रखेगा। ये भी आप यूज कर सकते हो। कैसे कि सिलेक्ट किया, क्लिक किया, इसको सिलेक्ट करके इस पे अगर मैं क्लिक करता हूं और एंटर करता हूं यहाँ पे, तो आप देखोगे आपकी इस तरीके की शेप बन जाएगी यहाँ पे। तो जो बेंड का इफेक्ट है वो अंदर वाले पार्ट पे है, ये वाला पार्ट इसने स्ट्रेट ही रखा है, कुछ इस तरीके से। ऐसी शेप बनानी है तो ये भी क्रिएट कर सकते हो। ये वाली शेप है, जैसे एक क्लिक करो, यहाँ पे क्लिक, फिर इस पे क्लिक, तो आपका कुछ इस तरीके का भी डिजाइन यहाँ पे बन जाएगा। कुछ ऐसे अगर आपको डिजाइन बनाना है, मेक श्योर आपकी शेप ऐसी होनी चाहिए, अगर आप क्लोज कर दोगे ना अपने प्रोफाइल को तो वो नहीं ले पाएगा, आपका पूरा प्रोफाइल क्लोज नहीं होना चाहिए। अगर आपके पास कोई विंडो है, इसको अगर आपको बेंड करना है तो आप इसको भी कर सकते हो। आप क्लिक करो, विंडो भी आपकी बेंड हो जाएगी जिस भी शेप में आपको बेंड करना है, और आप कर्व्ड वॉल पे भी अपनी विंडो को लगा सकते हो। इवन आप अपनी स्टेयर को भी बेंड कर सकते हो। मान लो आपने स्टेयर बनाई यहाँ पे और मैं इसको बेंड करता हूँ, पहले करता हूँ छोटे वाला प्रोफाइल कि ऐसे किया, एंटर करता हूँ तो आप देखोगे छोटे वाले प्रोफाइल पे ऐसे बेंड हो गई। अब अगर मैं इसको सिलेक्ट करके दोबारा से बेंड करूं, बड़े वाला प्रोफाइल लेता हूं, तो बड़े वाले प्रोफाइल में भी ये है कि अंदर की तरफ रखना है और अप एरो प्रेस करके मैं बाहर की तरफ भी कर सकता हूं। फॉर एग्जाम्पल मान लो मैंने यहाँ पे अंदर की तरफ रखा तो इस तरीके से बेंड हुआ, दोबारा डिलीट किया, दोबारा लेता हूं मैं इसे, और अगर मैं रखता हूँ बाहर की तरफ, कि मैं ऐसे करता हूँ और जब एंटर करता हूँ तो ये बाहर की तरफ से आपका बैंड इफेक्ट आएगा कुछ इस तरीके से। नेक्स्ट ये स्टेयर है, जिग जैग वाली स्टेयर अगर आपको लेनी है तो इसकी भी हेल्प से आप कर सकते हो, कुछ इस तरीके से आ जाएगा देखो आपका बैंड। और अगर बाहर की तरफ करोगे तो थोड़ा सा और स्ट्रेच आ जाएगा आपके बैंड में, कुछ इस तरीके से भी आप अपनी चीज़ों को बैंड कर सकते हो। एंटर, तो आपका इस तरीके से आ जाएगा। नेक्स्ट शेप पे चलते हैं। जैसे कुछ ऐसी जाली है और ऐसे कुछ पाथ के ऊपर अगर आपको बैंड करना है तो भी कर सकते हो। अब वो डिपेंड करता है आपका कितना हैवी फाइल है, तो उतना ही टाइम वो बैंड करने में आपका लेगा। तो इस तरीके से आपका यहाँ पे जाली का डिजाइन बन जाएगा। नेक्स्ट पे चलते हैं। अगर रैंप हो आपका इस तरीके से तो आप इसे सिलेक्ट करो, यहाँ पे क्लिक करके इसको भी आप कर सकते हो अंदर या बाहर से, जहां से भी आपको चाहिए। नेक्स्ट शेप, अगर आपके पास रेलिंग है, आपको ऐसे करना है, इसको भी आप कर सकते हो कि क्लिक करो और इस पर क्लिक किया, ये देखो आपकी रेलिंग भी ऐसे आ गई। अगर आप ये चाहते हो कि ये पाथ कैसे बनाया तो वो भी बता देता हूँ। उसके लिए मैंने एक आर्क लिया यहाँ पे और इसको ऐसे किया इस तरीके से। इसको सिलेक्ट करके इसके सेगमेंट आप इंक्रीज कर दो ताकि स्मूथनेस बन जाए, और उसको फिर फ्लिप कर दो नॉर्मली कि यहाँ से पिक करके कंट्रोल प्रेस करके यहाँ पे और इसको बीच से फ्लिप कर दो, बट यहाँ से पिक करके इसको यहाँ से फ्लिप कर दो, ऐसे आ जाएगा। वरना इसको डिलीट करो, एक और आर्क लो, यहाँ से आप दूसरी आर्क बनाओ, ऐसे आएगी, डबल क्लिक कर दो तो वो आपकी कंटिन्यू हो जाएगी। बट ये दोनों अलग अलग है, दोनों को सिलेक्ट करके राइट क्लिक करके वेल्ड कर दो तो आपका एक प्रोफाइल बन जाएगा, फिर आप इस चीज़ को यूज कर सकते हो। नेक्स्ट शेप की बात करें कि अगर आपके पास कोई ऐसा पाथ है, उसको आपको किसी एक पाथ पे फॉलो करना है बैंड करके, तो आप क्लिक करो, आप इसको सिलेक्ट करो, ये वाली लाइन सेलेक्ट करो, रेफरेंस, फिर इस पे क्लिक करो तो आप देखोगे इस तरीके से पाथ आ जाएगा। आप एंटर करोगे तो आप ऐसे पाथ को आपने देख सकते हो। नेक्स्ट की अगर बात करें कि अगर आपने कोई थ्री डी टेक्स्ट लिखा है उसको बैंड करना चाहते हो तो वो भी ईजी है, सेम तरीके से क्लिक करो और फिर इस पे क्लिक करोगे आप तो वो आपका यहाँ पे बैंड हो जाएगा। एंटर करो तो इस तरीके से आपका बैंड इफेक्ट आ जाएगा। किसी भी चीज़ को किसी भी शेप के अराउंड आप इजीली बैंड कर सकते हो। तो ये था आपका Shape Bender, कैसे कैसे आप अपनी शेप को डिफरेंट शेप में यहाँ पे कन्वर्ट कर सकते हो, ये सारी चीज़ें। तो बहुत ईजी था, आप बिल्कुल ईजिली इस चीज़ को यूज़ कर सकते हो। और अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है यूज़ करने में तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में भी बता सकते हो, और जितना भी होगा मैं आपकी डाउट्स को सॉल्व करने की ट्राई करूंगा। अगर आप नए हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें।